बख्षोट क्या है करबोश पकड़ना मुश्किल है सिम्बा मैदान में चलते हैं सिम्बा वहां हमें हरी घास मिलेगी नहीं शुक्रिया हरी घास तुमका मेरा खाना यहीं है सिम्बा वापस आओ सिम्बा रूपो सिम्बा सिम्बा सुब तुम नहीं पकड़ पाओगे सिम्बा तुम नहीं पकड़ पाओगे उसे हुआ जाओ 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 के घास खाओ सिंबा मैंने कहा था तुम ठीक हो पर मुझे भूख लगी है तु ठीक है चलो खुले मैदान कियों चल कर कुछ मज़ेदार खाते हैं रुख को बख्षाट कहा था खर्गोष तुम्हारे बस की बात नहीं है बता है यह दिलाने की जरूरत जाओ जाके खास खाओ काओ काओ तुम यहां तुम घर क्यों नहीं गए भूखने लगी क्या हम चमेली मा पर खाना खाने के लिए निरवर नहीं रहना चाहते हैं हम अपना खाना कुछ डूण लेंगे या कहां आज निरवर बनोगे भूख लगी है काओ इतनी चोटी उमर में आप निरवर होना इस जंगल में बहुत मुश्किल है चमेली मा के पास जाओ वो तुम्हें सिखाएगी जो सीखना चाहिए नहीं आजकल वो संजीव की किताब से शाकाहरी विंजन के सिवा कुछ नहीं बनाती यह बात है तो तुम्हें अगस्त्य के पास जाना चाहिए वो वो मदद करेगा वो हम सबसे ज्यादा बुद्धिमान है काफी किताबे पढ़ी है उसने हो सकता है वो तुम्हें कुछ ऐसा बता दे जिसकी तुम्हें ज़रूरत हो अच्छा तो अब मैं चला अपने रास्ते और तुम चलो अपने रास्ते शुक्र आखिरा ही गए वो देखो सिम्बा कहते हैं यहां की घास आपकी सारी भूख मिटा देती है शायद पर शेर कभी घास नहीं खाते बगशॉट बडबड करना बंद करो और यह हरी हरी घास खाओ सच में स्वाद अच्छा है क्या बगशॉट स्वादिष्ट है और पता है मैं तो दिन भर खा सकता हूं तुम भी खाओ सिम्बा इससे कोई नुक्सान नहीं होगा अजीब लग रहा है सिम्बा मेरे दोस्त क्या तुम तयार हो बदला लेने के लिए इन्होंने हमारे माता पिता की जान ली हां मेरे दोस्त चाहे कुछ भी हो जाए मुझे शेर खान और उसके चमचे लकी तबाकी और उन बंदूबधारी मनुश्यों से बदला लेना है तो फिर चलो अब वक्त आगे आगे हुआ प्ष्बधारी जागे' हम प्ष्बधारी सो करना क्या चाहते है तो लवाई की तैयारी कर रहा है कैसी तैयारी कर रहे हैं मैं शेर्फालों ख़बर देता हूं मालिक एक अच्छी खाबर है सिम्बा और बख्षवार पागल हो गए है उन्होंने अमें डराने की भी कोशिश की और वो अब आपको ढूंड रहे हैं जनाब मालिक सुन रहे हैं हुजूर को देखता नहीं मैं सो रहा हूं उन्हें आले आओ मैं देख लोगा उन्हें हैं और देखते नहीं वो सो रहे हैं हैं हो हाँ ठीक है ठीक है पर कैसा कहते हैं करो आप कि अन्हें यहाद लेकर आओ और उन्हों चुटंकों का नाष्टा मिकरेगे लेकर आओ रिम तुम्हे नास्ता बना दूगा अब शेयर खान ने का कि अमये पकाड़ना है तो फॉरूँ छुटना चाहां चला हूँ तो फॉरूँ तुम्हाँ तुम्हाँ करेंगे यह तो मुश्किल है कैसे पकड़े अगर हम उनके पास गए तो आमें छोड़े के नहीं पर उन्हें नहीं पकड़ा तो शेर खान को क्या जवाब देगे मुश्किल कान है देखो कितना उछल रहे हैं चलो चलो चोड़ नामत सिंबा शेर खान बचना नहीं चाहिए बहुत अच्छे सिंबा वो क्या कर रहा है कुछ समझ में नहीं समझ नहीं हारा चलो तो मा को लेकर आ मैं एलेक्स को बिलाता हूँ सहिका उन्हें मा की जरूरत है शायद उनके पागलबन को एलेक्स सी जीक कर पाएगी पता नहीं क्या हो गया है जल्दी जाओ उन्हें ये दवा रोज देना थोड़ी थोड़ी वो हमेशा स्वस्त रहेंगे ठीक है ठीक है एलेक्स शुक्रिया ओ मा ओ मा गरबर हो गई क्या हुआ है सिंबा और भक्षार पागल हो गए है वो जाडियों को नश्ट कर रहे है चलकर देख लीजिए अजीव परताव कर र शुक्त हाँ हाँ वो रहे बिल्कुस सामने देखो लगता है इन्हों औरे कुछ ऐसा खालिया जो इन्हें नहीं खाना चाहिए था उठो बच्चे तुमने ऐसा क्या खाया बेटा मुझे घरगोश खाना था पर पक्षोट ने मुझे घास खिलाए ऐसी घास मुझे याद नहीं वो जाडियों से लेट रहे थे हमने देखा हां काफी आदंक मचाया है तुम्हें पेड़ पौधों के साथ ऐसा नहीं करना चाहिए उन्हें भी जान होती है कुछ समझ में आया तुम्हारा बरता बिल्कुल गलत था एलेक्स ने सही कहा पेड़ भी हमारे दोस्त है मैं उठ न उन्हें थीक हो जायेंगे अलेक्स हां इस चड़ी बूटी के कारे से सब कुस्ष ठीक हो जाता है हां यह लो सिंबा पी लो पीवलो पीलो सिंबा इससे तुम ठीक हो जाओगे एई है पी यू बहुत बढ़िया सेमबा तुम बहुत अच्छे हो अब बग्षॉर्ट तुम्हारी बारी है जरा मुखोलो बग्षॉर्ट ये पीकर अच्छा एगेगा अब ठीक लग रहा है दोनों एक जैसे हैं सिम्बा बग्षॉर्ट शाबाश अंत भला तो सब भला चलो आगस्तिय को बताजा कि उसका कारा काम कर गया और मैं इन शैतानों को घर ले जाती हूं ठीक है फिर मिलेंगे फिर मिलेंगे अलवदालत अगस्तिया अगस्तिया उठो भी मुझे तुम से बात करनी है क्या तुम सुन सकते हो उठो आलसी कहीं के तुम्हारी मदद की जरूरत है सिम्बा को तुम्हें सिम्बा को बताना होगा कि जंगल में क्या उसके खाने लाइक है और पक्षाट को भी उन्हें कुछ नहीं पता खीक है बर पहले यह खतम कर लूँ फिर उन्हें सिखाता हूं कि पेट कैसे भरा जाता है शैतानी मत करो मैं तुम्हारे लिए कुछ खाने को लाती हूं भूट लगी है अब बस भी करो हमेशा खेलते ही रहते हो तुम यहां खेल रहे थे और हम वहां शेर खान से लड़कर आ रहे हैं बता है सही सुना अरे बतलाग है यह तो हमने आखिर अपना बदला ले ही लिया यह आसान नहीं था तुम दोनों जर्पों को तुम्हें बस सूचता है तो खाना सोना और खेलना जब तुम यह सब कर रहे थे मैं पिताजी का पदला ले रहा था शेर खान से बुझ दिलो तुमने उनके लिए कभी कुछ नहीं किया का को देखा अकडू हाँ मा वो थोड़ी दूप से एक रहा है क्या तुम उसे बुला लाओगे क्यों नहीं सिम्बा और बग्षोड की अकल वही ठीक आने लगाएगा का अब देखना तुम वो सो गए उन्हें पास इसी की जरूरत थी सचमी हां नींग की वज़े से जड़ी पूटियों का काड़ा अच्छा असर करेगा करो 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 मैंने पहले ही कहा था कीन के आस पास मत पठकना दोबारा नहीं काऊंगा अगली पार यहां तिके तो देख लेना कैसी हूँ प्यारी दोस्तों कि अपर जड़ जाओ पर मैंने उन्हें अभी अपना कारा दिया है वो ठीक हो जाओ इसी वज़े से यहां बुलाया था हां मैं चाहते हूं कि तुम उन्हें सिखाओ कि दूसरों के साथ आदर सी कैसे पेशा है तुमने मुझे क्यों बुलाया इस काम के लिए अगस्तिया से बैतर कौन हो सकता है पर कोई बात नहीं मैं हो ना एलेक्स सिम्भा प्यारे बच्चे उठो बक्षट जल्दी से उठो चलते हैं बढ़ाई का वक्त हम ठके हुए हैं हमें अकेला छोड़ दो और कमजूर भी मैं अब तक तुम्हें निगल गया होता तुम्हें पता ही नहीं चला कि मैं यहां हूँ मतलब जब मैं सपने में खाना देख रहा था तब तक मैं तुम्हारा निवाला बन चुका होता कोई कोई ऐसा क्यों करेगा मैं तो एक छोटा सा बच्चा हूँ ना कोई मुझे तब तक कैसे खा सकता जब मैं नीन में हूँ मुझे नहीं लगता मुझे भूख लगी अब तो शायद मैं हरी हरी घास भी जाकर खा सकता हूँ नहीं छोड़ो मजे छोड़ो इसे मां उमीद है कि तुन्हें सबक्सीत लिया होगा तुम्हें चोकरना रहना होगा सिंबा हम सब खाद शिंखला में आते हैं और तुम्हें पता होना चाहिए कि जंगल में खुद की रक्षा करना कितना जरूरी होता है ताकि तुम खत्रों और तुम्हें शिकार करना भी आना चाहिए बगीरा तुम्हें शिकार करना सिखाएगा और तुम्हें पता है कि घास जाडियां कैसे डूड़नी हैं और तुम्हें सीखना होगा कि उसमें से खाने वाली कौन सी है और कौन सी नुक्सान पहुचा सकती है हर जीवित चीजों का एक उदेश्य है कुछ चीजे प्राडियों का भोजन बनती हैं अब कुछ चीजे खाने लाइक बिल्कुल ही होती पर उन्हें सुरक्षित चीजों की बारे में कैसे पता चलेगा पढ़ाई करके उससे तुम अपनी बड़े-बड़े फैसले ले सकते हो जैसे कि पढ़ाई स से यही का था मुझे एक मोटा सा घरगोश मिला था पर बक्षॉट ने उसे पकड़ने नहीं दिया है वैसे भी वह बहुत तेज था बगीरा तुम्हें बताएगा कि शिकार कैसे करना है ताकि तुम पेड़ों घास अपने दोस्ट बक्षॉट के लिए छोड़ दो उसका ख कोटे सुचोथे कीड़ों का भी आदर करना चाहिए हर चीज जरूरी है समझे तुम चलो भार्शन बहुत हुआ अब इन्हें यह बताओ कि उन्हें क्या करना चाहिए और वो कहां मिलेगा तुम उन्हें यह बताना भूल गए कि वह पेड़ों पला के फ़ल भी खा सकते हैं मैं भूला नहीं पर फल सिर्फ बक्षाट ही खा सकता है पर तुमने सही का फलों में बहुत ही पोशक्तत होते हैं बस यह याद रखना कि वह ठीक से पके हों और जबीन पे गिरे हुए हो जब वो पके हुए होते हैं तब वह स्वास्ति के लिए सब से अच्छे होते हैं और तुम्हारी उम्र में सीखने के साथ खेलना भी चाहिए सुना तुमने चलो चल कर लोग का छुपी खेलते हैं आता हूँ समझ गया पर अभी मुझे सोना है हां कैसे हो तुम लोग किसीने मुझसे कहा कि मुझे तुरंत यहां आना है कुछ गर्बल है कोई भारी चीज तो नहीं उठाने है लगता है आज बच्चों को बहुत कुछ सुनना पड़ा है कोई कुछ तो बताओ क्या कोई नई शैतानी कर दी हां आज कल पता नहीं क्या-क्या खा लेते हैं मेरी तु सुनते ही नहीं अच्छा तो फिर यह बताओ मेरी सूर के ठंडे पानी के फवारों से नहाना कौन पसंद करें नहीं शुक्रिया वो अभी भी सीख रहा है हाती पता है बस मजा कर रहा था अभी ये बच्चे हैं समय के साथ सीख जाए तरसल मैं भी थोड़ी देर पहले इन्हें यहीं समझा रहा था थी लगता है इन्हें समझ में आ गया है ठ शुक्रिया मैं थोड़ा आराम करता हूं नने बच्चों शयतानी मत करना हां अगर तुम्हें चमेली के हाथों का खाना पसंद नहीं है तो तुम्हें खुट खाना ढूंडना होगा सिम्बा तुम बगीरा से शिकार करना सीख लें और तुम बख्षोट तुम मेरे साथ क्या खाना चाहिए और क्या नहीं ठीक है बख्षोट अगर यह प्रिस्ताव मन्जूर है तो मैं अभी बगीरा को बुला लेता हूं हां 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 ब्लकुल उम्मीद इससे तुम्हे कुछ बदत मिलें हम सबने वादा किया था याद है न हां शुक्रिया तुम बहुत अच्छे हो हाथी कैसे हो बगीरा यहां जल्दी आने के लिए शुक्रिया चमेली थोड़ी परिशान है कैसे हो हुआ हो मैं इसे खाने ही वाला था कि तुम लोगों ने बुला लिए सिम्बा को सिखा और शिकार कैसे करना है आज कल कुछ भी खाता है कैसे हो सिंबा ठीक हूं नहीं इसे मच्छ हो सिंबा यह तुम्हारे लिए नहीं है यह मेरा शिकार है वो में पानी आ गया ना बगीरा, बस थोड़ा सा खाने दो, कल तो तुम मुझे शिकार करना सिखा दोगे ये लो, तुम खा सकते हो, पुरा खा ले, उसके बाद एक अच्छे सी नेन ले लो, ताके कल हम शिकार पर जल्दी निकल सके शुक्रिया, अगर तुम ना होते, तो इन्हें संभालना कितना मुश्किल था, ये सब शैतान है, बच्चों को ठीक से पालने का वादा हम सब ने किया था, खल से मैं खुद सिंबा को शिकार करना सिखाऊंगा, और बग्शोट का अच्छा हिरन बनाने की जिम्मेदारी मुझ उस पर छोड़ दो चमेली, आज सिंबा और बग्शोट बहुत खुश हैं क्यूंकि उनके पास खाना है, पर क्या आने वाले समय में वो आज मिली सीख से कुछ सीख पाएंगे, बड़ा और ताकतवर बनने के लिए उन्हें अच्छे खाने की जरूरत होगी, ये जानने के लिए हमें अगले एपिसोड का इंतजार करना होगा.